अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हैं तो देर मत करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन पर क्लिक करें बढ़ती उमर के असरात से जिल की हिफाज़त उमर बढ़ने के साथ साथ अजा की लचक कम होने लगती है जिससे चेहरे घर्दन और हाथ पैरों की जिल पर लकीरों शिकनों या सिल्वटों की शकल में जुरियां सी मिक्तार होने वाली एंजुरियों या शिकनों से हर ओरत खाती है क्योंकि जब ये किसी भी दिखकर चेहरे पर उफड़ती है तो हुसन मान पढ़ने लगता है माहिरिन के मुताबिक वाइटमेंसी के ज्यादा इस्तमार से जुरियों का खात्मा किया जा सकता है वाइटमेंस में चंद खावातिन को एक जैसी क्रीम का इस्तमार करवाया गया जिसमें वाइटमिन सी की बड़ी मिक्दार मौजूद थी आट मार तक रूजाना इस्तमार से इनकी जुरियां खासी हद तक कम हो गई माहरी इन खावातिन को जिल पर पढ़ने वाली इन शिकनों की फिकर करने से ज्यादा जिल की इफाज़त का मशवरा देते हैं इसके लिए तच्वीज किया जाता है कि जिल को बराहरास पढ़ने वाली ग्रूप से बचाया जाए क्योंकि इसकी मुज़े शुआएं भी जिल के लिए बहुत नुफसान दे होती है 30 से 35 साल के बाद वो अर्सा शुरू होता है जब खावातिन को अपनी जिल की खुसी देखार शुरू कर देनी चाहिए क्योंकि कुद्रती तोर पर इस दोरानिये से जिल के हार्मोन्स में तबदीली का अमल शुरू हो जाता है जिससे जिल पर शिकने और लकीरे नमुदार होना शुरू हो जाती है माहिरीन के मताबिक जहनी दबाव भी कबल अजवक जुरियां पैदा करने का बाइस बनता है पानी की कमी और जिल की खुश्की भी इसकी बड़ी वजा है इसलिए दिन भर में आठ से तस ब्लास पानी पीने का मामुल बना लेना चाहिए इसके अलावा दूद और फलों का रस भी जिल की दिलकशी में जाफिका बाइस होता है चेहरे पर सबसे पहले आँखों के एर्द के जुरियां अपना देरा जमा लेती हैं जो बहुत बदनुमा लगती है इसलिए रात को सोने से पहले आँखों के एर्द के और पपोटों पर कोई अच्छी नाइट क्रीम लगाएं नाजीन और सामाई हमारी वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया अगर आपको अमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक जरू करें और बेर आइकौन पर क्लिक करें ताकि आपको अमारी हर वीडियो की नोटिविएशन सबसे पहले मिलें और अगर आपने हमारा चैनल सबस्राइब नहीं किया है तो अभी सबस्राइब करते